नमस्कार दोस्तों, स्वागत करता हूं आप सभी का एक बार फिर से हमारे इस powerful Motivation यूट्यूब चैनल पे। दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम आपको chanakya niti के अनुसार बताएंगे कि पति को पत्नी का कौन सा एक अंग भूल कर भी नहीं छूना चाहिए, जिसको छूने से पूरा घर हो जाता है तबाह बर्बाद और आती है भयंकर कंगाली। जी हाँ दोस्तों, ऐसे घर बर्बाद हो जाते हैं जिन घरों में पति पत्नी का ये एक अंग पकड़ता है। लेकिन दोस्तों, उससे पहले हम आपको एक जरूरी जानकारी देना चाहेंगे जो कि महिलाओं से रिलेटेड है। दोस्तों, महिलाओं को कभी भी रात को सोने से पहले नहीं करना चाहिए ये काम, वरना भयंकर परिणाम भुगतने पड़ सकते हैं और जिसकी वजह से आपके घर में बर्बादी आ सकती है। दोस्तों, शास्त्रों में स्पष्ट बताया गया है कि देर रात को सोने वाली महिला पूरे घर का विनाश करती है और इससे माता लक्ष्मी रूठ जाती हैं। मान्यताओं के अनुसार देर रात बेवजह अगर कोई महिला जागती है तो इसका मतलब है कि आपके घर में परेशानियां आ सकती हैं। किसी भी महिला को बेवजह देर रात तक नहीं जागना चाहिए, ऐसा करने से दोष लगता है, इसीलिए जल्दी सोकर सुबह जल्दी उठना चाहिए। धर्म शास्त्रों के अनुसार चाहे आपका कोई भी धर्म क्यों ना हो, जहां पर महिलाएं अपना ज्यादा समय सोने में बिताती हैं तो वहां पर कभी भी राहु केतु शनि की दृष्टि पड़ सकती है। सच मायने आपको ऐसा नहीं करना चाहिए। जो महिला सारा समय सोने में ही व्यतीत करती है तो उस महिला से देवी लक्ष्मी क्रोधित हो जाती हैं। इसीलिए सीमित मात्रा में ही सोना चाहिए। ज्यादा सोना धन की हानि और बीमारियों को न्योता देने के बराबर है। जब आप रात में सोने के लिए बिस्तर पर जाएं तो नकारात्मक ऊर्जा से भरी बातों का जिक्र बिल्कुल भी ना करें। ऐसा करने से नकारात्मक ऊर्जा आकर्षित होती है और आपके सपनों में आकर ये आप पर हावी हो सकती है। सोते समय मन में अच्छे विचारों को लेकर ही सोना चाहिए, कामयाबी अवश्य मिलती है। सबसे भारी दोष और भयंकर बर्बादी का कारण बनता है, इसीलिए मंगलवार और शनिवार और बृहस्पतिवार के दिन जितना जल्दी हो सके जल्दी उठने की कोशिश करें। यह समय आपका विनाश कर सकता है। शास्त्रों में स्पष्ट बताया गया है कि इन दिनों में देर से उठना व्यक्ति पर कई सारे दोष लगते हैं जो उसे बर्बाद कर देते हैं। दोस्तों, अब बात करते हैं कि सुबह में आखिर सही मुहूर्त समय क्या है, किस समय आपको उठना चाहिए। तो चलिए जान लेते हैं इसके बारे में। दोस्तों, ब्रह्मा मुहूर्त यानी इस समय बिस्तर छोड़ देना चाहिए।
सुबह उठने का सही समय चार बजे से साढ़े पाँच बजे का माना जाता है। इस समय उठना मतलब कामयाबी को दर्शाता है। इस समय उठने वाला व्यक्ति देवताओं व माता लक्ष्मी का प्रिय होता है। जब कोई महिला पूर्व और दक्षिण दिशा में सर करके सोती है तो पूरा परिवार धन धान्य से भर जाता है। खुशियां घर में ऐसे आती हैं जैसे मानो बरसता हुआ पानी। इस दिशा में पुरुष और महिला दोनों को ही सोना चाहिए। एक पुरानी कहावत है कि जो जागता है वही पाता है और जो सो जाता है वह खो देता है। ऐसे में अगर आप चाहते हैं माता लक्ष्मी आपके घर में अपना वास बना लें तो रात को सोते समय और सुबह जागते समय ये काम अवश्य करें। और दोस्तों, सुबह जागते ही माता लक्ष्मी की पूजा अवश्य करनी चाहिए। और यदि दोस्तों आप अपने जीवन में सफलता प्राप्त करना चाहते हैं तो माता लक्ष्मी को हमेशा याद करते रहना चाहिए। और दोस्तों, अभी कमेंट बॉक्स में जय माता लक्ष्मी लिखना बिल्कुल भी मत भूलना। अब दोस्तों आइए जानते हैं कि पति को पत्नी का कौन सा एक अंग भूल कर भी नहीं छूना चाहिए। जी हाँ दोस्तों, शास्त्रों में स्पष्ट बताया गया है, पति को कभी भी पत्नी के पैर नहीं छूना चाहिए। दोस्तों, ऐसा करना महापाप माना जाता है। ऐसा करने से आपसे देवता रूठ सकते हैं, जिसके कारण आपको भयंकर परिणाम तक झेलने पड़ सकते हैं। इसीलिए दोस्तों, आप भूल कर भी ऐसी गलती ना करें, नहीं तो आपका घर हो सकता है तबाह हो बर्बाद। तो दोस्तों, आज का वीडियो बस यहीं तक था। हम आशा करते हैं कि आपको वीडियो पसंद आया होगा। दोस्तों, अगर वीडियो पसंद आया है तो वीडियो को लाइक, कमेंट, शेयर करना बिल्कुल भी मत भूलना। और यदि चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कीजिए। तो चलिए दोस्तों, मैं मिलता हूं आपसे किसी ऐसे ही ज्ञानवर्धक वीडियो के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।